हलो मेरे दोस्तों स्वागेत आप सभी का आपके अपने यूटूब चैलेंज इसका नाम है सेना टेक मैं हूँ आपका दोस्तों होस्त एच शाम अक्तर दोस्तों हम लेकर रहाते हैं इसी तरीके से हम आज भी एक वीडियो लेकर आए जिसमें आप देख सकते हमारे पास एक एर कंडिशन है और जिसके डिश्चार्ज जानी कि आपके तो लिक्विड लाइन में आइस फॉर्म हो रही तो दोस्तों हम देखते कि किस तरीके से सॉल्फ किया जाता है तो आप आपके डिश्चार्ज लाइन में आइस फॉर्म होता है तो चलिए इससे देखते वीडियो को पूरा हो दोस्तों हमारे चैनल को और बेल आइकन के दवारा ना भूले हमारे लेटेज वीडियो के अपडेट के लिए तो दोस्तों आप देख सकते कि किस तरीके से हमारा एर आपरोपर बट हमारे डिश्चार्ज लाइन में आइस आ रहा है और कूलिंग भी ज़रा सा भी नहीं है तो फिलाल जो दोस्तों हमें सबसे पहले करना फिलाल हम गेज लगाएंगे सक्सन लाइन में और चेक करेंगे कि इसका बैक प्रेशर कितना क्यूंकि मसीन अभी ओन है तो यह बैक प्रेशर ही बताएगा तो हम बैक प्रेशर पर चेक कर लेते होस्पाइप को मसीन से कनेक्ट करने के बाद आप देख सकते कि हमने कंपॉंड गेज पे होस्पाइप लगा दिया तो फिलाल जो हमारा प्रेशर बाता रही है बिल्कुल कम है लबक 30 पीस आई है ज फ्लेर से लीक था पहीं फोड़ा सा लीकिस था फ्लेर से ही तो हमने उसे बन कर दिया तो फिलाल दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारा बैक प्रेशर बहुत कम है लग बक 30 में तो फिलाल हमें गैश आप अप करना आर 22 तो दिखाते हैं किस तरीक साब आर 22 को टॉप अप क करने किया है फिलाल आप देख सकते हैं जो हमारा आइस से वह मेल्ट हो चुका है क्योंकि मसें थोड़ी देर जब हम लीक्षिक कर रहे तो मसलिन बंग था तो आइस पूरा मेल्ट हो चुका है तो फिलाल हम इसे आन करते हैं जिदने भी ऐरो अगर होंगे आपके लाइन पे यानि की charging line पे वो सारे निकल जाए तो दोस्तों हमने एड़ पर्च किया head pressure से उसके बाद दोस्तों हम तो दोस्तों आप देख सकती किस तरीके से हम compound case की नोप से control करें आप देख सकती कि किस तरीके से निडल ऊपर जा रहा है और निडल को बन करने के बाद compound case का निडल नीचे आ रहा है तो आप दीरे दीरे ही इसे जब भी refill करें तो दीरे डिले करें आप देख से किस तरीके से रेफ्रिजरेंट जाने के बाद ice भी remove हो चुका है तो हमें back pressure डालना है क्योंकि machine अभी on है तो हम back pressure को ही follow करेंगे तो हम उसे ही follow करेंगे और आपने देखा होगा कि हमारा cylinder उल्डर रखा होगा क्योंकि हमारे पास इस्टो वाला cylinder नहीं हमें liquid चाहिए machine में weapon नहीं चाहिए तो इसे तरीके से आप भी करें तो दोस्तो याद रखे कि आपको नोप से ही control करना है refrigerant को आप देख सकते कि वक्त ले थोड़ा ताकि रेफ्रिजेंट आपका पूरी तरीके से calculate हो जाए refrigerant cycle आपके pipeline में तो वह बहतर है आपको एक confirm back pressure मिल जाएगा तो वेट करके डाले आप रिटन चिक कर सकते यहां से तो फिलहाल यह आ रहा है बट हमें क्योंकि वेदर अभी थोड़ा थंड़ा है तो हम 60 तक ही back pressure डालेंगे साथ से 65 डालेंगे क्योंकि गर्मी में वो फिर से expand हो जाएगा तो फिलाल हमें 60 ही रहने देते हैं और आप देख सकते कि हम अब इसे remove करना है back pressure के बाद तो सबसे पहले दोस्तो हम सिलेंडर से जो हमारा charging है उसे remove करेंगे compound gauge को burn करने के बाद यह हमने compound gauge को burn कर दिया और आप देख सकते कि हम प अच्छी ही टेक्शेंजर की सब्सक्राइब हारी मतलब गरम हुआ है अगर आप ऑड़ तरफ देख जब ही टेक्शेंज होता है अगर तो गरम आवादी फिलाल हम इंडूर में चलते हैं और देखते कि वहां पर कूलिंग क्या है किस तरी की कूलिंग है वह प्रोपर है या आए सारी तो आप किस तरी के से आप उसे हटा हो सकते किस तरी किस रिमूव कर सकते क्या क्या कारण में हो सकते तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो जरूर बताए लाइक करना ना भूले हमारे चैनल को